CAPF AC 2022 Mission 250 plus में आज हम डे डे 19 का क्वेश्चन देखेंगे। ओके, अब आपका आज हम देखते हैं तो लेस देन आपका वन मंथ बच रहा है। तो मैंने हमेशा बोला कि ये जो है डे और ये डे में अंतर है। ये टोटल हमने 50 डेज रखा था कि 50 डेज में ऑब्वियसली हर डे हम प्रोवाइड नहीं करते हैं। सपोज मंडे से आपको फ्राइडे तक हमने बोला था, बीच बीच में जैसे कुछ को है जो हमने जो पेड वाले प्रोग्राम में इसमें है तो मैंने उनको प्रोमिस किया कि यस आपको twenty five hundred plus questions provide कराएंगे, तो वो मैं उस पर वर्क कर रहा हूँ। हाफ वे प्लस मार्क्स, एक तरह से half way plus mark achieve कर चुका हूँ। आज जब मैंने क्वेश्चन दिया तो हाफ प्लस हो गया है। तो बीच में आपका मैंने बोला था कि कुछ दिन, तीन चार दिन का लीव रहेगा, उसके बाद फिर आप पीछे, क्योंकि रिवीजन मल्टीपल टाइम वो जरूरी होता है, आप जितनी बार हो सकता है उसको रिवाइज करें। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि which among the following wild life sanctuaries is going to be India's first ever dark sky observation reserve. Dark sky observation reserve का मतलब क्या है? अभी आप यदि ऑब्जर्व करोगे तो बहुत जगह, जैसे हम आप छोटे थे, ऐसा नहीं है कि हम लोग बहुत ज़्यादा ये एज हो गया, लेकिन जिस भी एज में जैसे छोटे थे तो थोड़ा देखते थे कि पॉल्यूशन लेवल लिटिल लेसर था। आज पॉल्यूशन लेवल बहुत ज़्यादा हो गया। अब आजकल लाइट इतना ज़्यादा रहता है, जैसे गांव वगैरह में पहले ना लाइट बहुत कम रहती थी या फिर पॉल्यूशन उस लेवल का नहीं। इनफैक्ट मैं ट्वेंटी ईयर्स या ट्वेंटी फाइव ईयर्स बैक यदि जाता हूँ तो उसमें देखता हूँ तो रात में तारे वगैरह बहुत अच्छे दिखाई देते थे। अब आज की डेट में अर्बन एरिया और खास करके मेजोरिटी ऑफ रूरल एरिया में भी ये दिखाई नहीं देते। लेकिन कुछ एरिया हैं, जैसे आप देखोगे ना, वो जो कहते हैं ना कि बचपन से आपने पढ़ा है कि आकाश नीला होता है, लेकिन नीला आपको दिखाई नहीं देता है क्योंकि इतना ज्यादा पॉल्यूशन है। अभी भी आप जैसे लद्दाख एरिया में और हिमाचल प्रदेश के कुछ एरिया में या जहां पॉपुलेशन जो स्पार्स है, बहुत कम है, तो वहां आपको दिखने को मिलेगा। तो इसमें जो चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो लद्दाख में है, तो उसमें जाने पे जो बहुत सारे जो आपके हैं डार्क स्काई वो ऑब्जर्वेशन रिजर्व, इसका मतलब है कि वहां आप अंतरिक्ष के विभिन्न चीजों को, जो विभिन्न खगोलीय पिंड है उसको एटलीस्ट प्रॉपर डार्क नाइट में देख सकते हो कि जो वहां लाइट पॉल्यूशन एक तरह से ऑलमोस्ट कम है। तो ये आपका है B Changthang wild life sanctuary. Next करा, what is the last digit of the number three to the power ninety nine minus three to the power fifty. अब ये देखो, थ्री टू द पावर वन करते हो तो थ्री है, थ्री टू द पावर टू करते हो तो नाइन है, थ्री टू द पावर थ्री करते हो तो ट्वेंटी सेवन आता है, थ्री टू द पावर फाइव करते हो ओके तो ये आप sorry three to the power four करते हो तो एटी वन आता है, फिर थ्री टू द पावर फाइव करते हो तो ये आपका टू फोर्टी थ्री आता है, थ्री टू द पावर सिक्स करते हो तो ये सेवन ट्वेंटी नाइन आता है। अब ये देखो एक ये, तो इसका मतलब साइक्लिसिटी जो है, फिर यहाँ करोगे तो 27 आएगा, फिर इसको करोगे तो आ, ये आपका 27 के बाद फिर लास्ट में वन आएगा। इसका मतलब साइक्लिसिटी फोर का है।
दैट्स मीन यदि आप देखो वन करें तो थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन फिर एटी वन फिर थ्री नाइन ये आपका आ, ये आ, आपका फिर सेवन और फिर वन। तो इसका मतलब है कि जो ये three to the power thirty nine है, इसका मतलब ये नाइनटी सॉरी नाइनटी नाइन है, तो इसको क्या लिख सकते हैं, ये आपका three to the power ninety six और into three to the power three लिखेंगे। तो अब थ्री टू दी पावर ये नाइन्टी सिक्स जब होगा तो लास्ट क्या आएगा, वन आएगा। इसका मतलब ये क्या है, इसके लास्ट डिजिट में जो है थ्री टू पावर थ्री यानी कि सेवन आएगा। इसमें क्या है, ये टू पर है तो ये फोर्टी एट और into two, three to the power forty eight into three to the power two, तो ये लास्ट में नाइन, तो सेवन माइनस नाइन ये लास्ट डिजिट होगा। तो ये इधर वन कैरी करोगे तो सेवनटीन, सेवनटीन माइनस नाइन एट, तो ये एट इसका लास्ट डिजिट हो जाएगा। ओके, ऑब्वियसली हम पूरे कैलकुलेशन, अब ये हम हमारे पास तो नहीं पता, लेकिन हमको मेथड्स जानना है, रूल्स जानना है, वो उससे आप कर सकते हो। साइक्लिसिटी टर्म्स जो होता है उसको जानना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, ये कह रहा है कि consider the following statements. India's first e waste clinic was set up in Bhopal. E waste clinic का मतलब है कि ऑब्वियसली है जो आप कचरा है उसके प्रोसेस एंड अदर उसके ये के लिए, ऐसा नहीं है ना कि कचरा के जाकर के इलाज कराओगे, इन द सेंस की है कि हम कोशिश यही कर रहे हैं कि वेस्ट टू जो एनर्जी है और उसको वेस्ट को हम मिनिमाइज करें और ये सारी चीज़ों को, तो ई वेस्ट के लिए, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट के लिए ये प्रॉपर जो है कि उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है उसको हम बन सकता है तो उसको बनाने की कोशिश करें, उसको यूज करने की कोशिश करें, तो ये ए वन सही है। नेक्स्ट है Maharashtra is the largest producer of e waste in India, yes ये भी अभी सही है। नेक्स्ट है question number three, The Ministry of Electronics and Information Technology notified the e-waste management rules 2016, according to which producers were made responsible for collection of e-waste and for its exchange. Actually, ये Ministry of Electronics and Information Technology के जगह Ministry of Environment ये आपका है, and Ministry of Environment, Forest and Climate Change. Okay, तो ये आपका गलत हो गया तीसरा, तो वन एंड टू करेक्ट है, तो ए इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which one of the following is different from the rest three. अब ये इसमें देखो बेलन है, तो बेलन में देखो, बेलन में इस ढंग से मान के चलो होगा आपका, तो बेलन में ये आपका सपोज रेडियस और ये तो इसमें डिफरेंस है। हेमिस्फेयर है, हेमिस्फेयर में देखो आ, कुछ आपका ये डिफरेंस है, पूरा कंप्लीट नहीं है। कोन है, कोन है आपका डिफरेंट टाइप का, लेकिन स्फेयर यदि देखोगे तो स्फेयर क्या क्या है, सब तरफ से है, सिमिलरिटी है। ओके, जो ये मोर होमोजीनियस है। ओके, तो ये होमोजीनियस है तो उस अनुसार में ये अलग है। ओके, नेक्स्ट है where is the Indian Coast Guards 840 squadron is located which is created okay actually which was in fact होगा, विच वाज क्रिएटेड रिसेंटली, जो हाल में स्थापित किया गया है। तो वो कोस्ट गार्ड का 840 स्क्वाड्रन, इसका मतलब नहीं है कि 840, अ, 839 स्क्वाड्रन पहले थे। वो स्क्वाड्रन में क्या होता है कि number of aircrafts and other equipments and all things होते हैं। तो ये जो खोला गया है लास्ट में, ये अभी हाल में ही ये चेन्नई में, ताकि जो मोर एंड मोर सर्विलांस हो सके सी रूट्स को। आप देखोगे कि मुंबई अटैक के बाद 2008 के छब्बीस ग्यारह ट्वेंटी सिक्स अलेवन के बाद हम जो है तटीय सुरक्षा अपना जो कोस्टल सिक्योरिटी को लेकर के भी काफी एक्टिव हैं। नेक्स्ट करा bulk of iron in the human body is in. तो ह्यूमन बॉडी में बल्क ऑफ आयरन, आयरन का मतलब ये नहीं है कि पूरा इतना आयरन निकल जाएगा कि आप उससे इक्विपमेंट्स बना सकोगे, नहीं, वो नहीं, मीन्स बट फिर भी जो है तो देखो बोन्स में आपके कैल्शियम होते हैं, टीथ में कैल्शियम होते हैं, लीवर में अदर थिंग्स होते हैं, तो ये आपका ब्लड में जो है मेजोरिटी, इस वजह से जो कहते हैं ना कि एनीमिया जब होता है तो रक्त की कमी होती है, इसका मतलब है तो आयरन एंड फॉलिक एसिड और ये सब लिया जाता है। तो बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन ये है, अकॉर्डिंग टू नाट्य शास्त्र और ध्रा, okay, Odra Magadha is the earliest form of present day Odissi dance. तो ओडिसी डांस का ओध्रा मगध जो है वर्तमान ओडिसी नृत्य का सबसे प्रारंभिक रूप है। यानी हर डांस और या कुछ जो भी कला देख रहे हो तो ओरिजिनली ऐसा नहीं है उस फॉर्म में बिलोंग कर रहा था, ओरिजिनली वो डिफरेंट फॉर्म में था, उसमें चेंजेज आए, उस चेंजेज के बाद आप इस कंडीशन में सपोज देख रहे हो, तो ये फर्स्ट सही है। Tribhanga is closely associated with Odissi, yes ये भी सही है, तो सी इसका करेक्ट स्टेटमेंट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन एट करा वीट के बारे में, करा wheat is a rabi crop that requires a cool growing season and bright sunshine at the time of ripening. Yes सही है। इनफैक्ट देखो जैसे अप्रैल मई में इसकी कटाई हो जाती है तो उस समय आपका ब्राइट सनशाइन चाहिए, और जो बोया जाता है वो नवंबर दिसंबर डिपेंडिंग ऑन हर जगह अलग अलग वो महीने दो महीने वेरिएशन होते हैं। ओके, तो जैसे हम लोग के एरिया में नवंबर एंड या दिसंबर फर्स्ट में जो भी बोया जाता है, और मैक्सिमम अप्रैल या कुछ रह जाते हैं, तो चूंकि मजदूर की भी कमी होती है तो अभी हमारे एरिया में फॉर एग्जांपल मजदूर से ही मैक्सिमम कटाई होती है, तो उसमें ये किया जाता है। तो ये फर्स्ट सही है। नेक्स्ट है wheat requires well drained fertile loamy and clayey loamy soil. Yes ये भी सही है, जो अच्छी जल निकासी वाली जो उपजाऊ दोमट और चिकनी दोमट मिट्टी की आवश्यकता होती है, तो सही है। India is second largest producer of wheat in the world after Ukraine. Ukraine largest नहीं है, चाइना लार्जेस्ट है, तो वन एंड टू सही है, थ्री आपका गलत है। Next question number nine, which among the following companies took over Ford's passenger vehicle manufacturing plant at Sanand in Gujarat? तो देखो जो सानंद है वहीं टाटा मोटर्स देखोगे टाटा नैनो का प्लांट लगाया गया जब वेस्ट बंगाल में सिंगूर से हटा दिया गया तो तो फोर्ड जो है फोर्ड इंडिया में बना रहा था। फिर उसके बाद इसे लगा कि नहीं ये हमारा जो जितना कार बिकना चाहिए, जब हम यहाँ प्लांट लगाए हैं तो जितना बिकना चाहिए उतना नहीं बिक रहा है, तो इसने डिसाइड किया फोर्ड मोटर्स ने कि हम यहाँ बंद कर देंगे, फिर गाड़ियां जो है इंपोर्ट इंडिया में होगी लेकिन ये बना बनेगा नहीं, तो इसको जो एक्वायर कर लिया टाटा मोटर्स ने कर लिया।
नेक्स्ट uh, आपका consider the following statements regarding Attorney General of India. कह रहा President of India appoints a person who is qualified for the post of Supreme Court जज। यस सही है। सुप्रीम कोर्ट का जो जज होने की योग्यता रखते हैं उस पर्सन को President of India, obviously President of India अपनी मर्जी से नहीं करेंगे, जो प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जिनको uh, कहेगी एक तरह से उन्हें, तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। सेकंड स्टेटमेंट का रहा है he has the right to vote when he participates in the proceeding of the Indian Parliament as he is part of Union executive. Union executive की हैसियत से किसी को वोटिंग का राइट नहीं दिया जाता है, लेजिस्लेचर की हैसियत से वोटिंग का राइट दिया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई मिनिस्टर है तो मिनिस्टर है, सपोज कोई मिनिस्टर तो बिना मेंबर रहे भी संसद के किसी भी सदन के मेंबर रहे बिना भी सिक्स मंथ तक रह सकते हैं। तो जिस समय वो मेंबर नहीं है, मान के चलो किसी को बना दिया गया मंत्री अभी और उनको अप टू सिक्स मंथ तक टाइम है कि तब तक वो सदस्यता ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन उस बीच में यदि कुछ भी वोटिंग होता है तो आप वोटिंग वो नहीं कर सकते हैं, तो ये वोटिंग नहीं कर सकते हैं। तो सेकेंड स्टेटमेंट गलत है, तो ऑब्वियसली हमारा आंसर सी हो जाएगा। He can practice privately too as he is not debarred from private legal practice. Yes, ये सही है, तो ये आपका थ्री। नेक्स्ट ये कह रहा है three to the power x plus eight equal to twenty seven into two x plus one, then value of x. अब इसको देखो, इसमें आपको पुट करके देखना होगा। ये हम जानते हैं कि देखो इसमें यदि फॉर एग्जांपल वन हम रख करके देखते हैं, सबसे सिंपल वन है, तो वन यदि आप रखोगे तो three to the power nine हो जाएगा। इधर क्या होगा, ट्वेंटी सेवन इंटू और ये पावर ये थ्री हो जाएगा। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, थ्री टू द पावर नाइन है तो इसको, इसको हम क्या लिख सकते हैं, three to the power three और इंटू थ्री। तो देखो ऐसे यदि होता थ्री इंटू थ्री और into three to the power three, तब एडिशन हो जाता है पावर का, लेकिन ये क्योंकि three to the power three है और उसके पावर थ्री है तो ये भी क्या हो जाएगा, three to the power nine. तो जब हम वन रखते हैं तो दोनों बराबर हो जाता है, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Question number twelve, consider the following statements. The pardoning power by the governor of a state is immune from judicial review. Judicial review से इम्यून नहीं है। यदि आप पार्डन करते हो तो जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत आएगा, कोर्ट जो है उसमें इंटरफेयर कर सकती है कि आपके पास एक्चुअल में पावर वो था करने का या नहीं। तो ये आपका स्टेटमेंट गलत है, तो not immune, it is not immune from judicial review, तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत हो गया। सेकंड स्टेटमेंट का रहा article 161 bestows upon the governor the power to grant pardon in a case relating to capital punishment. तो कैपिटल पनिशमेंट में क्या है कि वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को ही पावर है, life imprisonment and other punishment जो है उसमें गवर्नर के पास पावर है, लेकिन कैपिटल पनिशमेंट जो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास पावर है, तो वो भी गलत हो गया। तो डी इसका करेक्ट आंसर है।
Question number 13. Consider the following statements about World No Tobacco Day. तो it is celebrated every year on, uh, May 31, 31st मई को ये सेलिब्रेट किया जाता है, तो सही है। The theme of 2022 is 2022 यानी कि वर्ल्ड नो टोबैको डे का थीम था tobacco a threat to our environment, हमारे एनवायरनमेंट के लिए थ्रेट है, तो दोनों स्टेटमेंट सही है, तो सी इसका करेक्ट होगा। Question number 14, which of the following statements about a small satellite launch vehicle is are correct? So SSLV means a small satellite launch vehicle. It is a three-stage rocket. Yes, this statement is correct. It is saying कि first and third states are having solid propulsion system while second one is powered by liquid propulsion system. Actually, all three stages are of liquid propulsion system. So second is wrong. So first is correct. So A is the right answer. Next, it is x plus 1 by y equal to 1, y plus 1 by z equal to 1, then value of z plus 1 by x. अब एक चीज देखो, अब x माइनस y ये कॉम्प्लेक्स आपका होता है, 2 रख करके किसी को देखोगे तो ये कॉम्प्लेक्स होता है। अब एक तरह से जो ये कह रहा है कि ये सारे तभी ये कंडीशन में होंगे यदि ये इस ढंग से सब वन वन आ रहा है आपका, ठीक है ना। तो देखो ये एक फॉर्मेट आपका पैटर्न फॉलो हो रहा है, तो इस फॉर्मेट में क्या देखते हो, x plus one by y equal to it is, uh, 1, ये y plus one by z equal to 1, then x plus one by z. तो इस पैटर्न में यदि हम देखेंगे तो ये इसका 1 आपका आएगा। नेक्स्ट है, a person starts from point P and walk 1 kilometer along a straight line and then turns to his right and walks straight for 2 kilometer. After that, he turns to his left and walks for 3 kilometer to reach a point Q. What is the straight line distance of the point Q from point P? Let here some point P is there. From here, let, for example, he walk for 1 kilometer, 1 kilometer. And after that, he turns, uh, right. So it is right, it is 2 kilometer. After that, uh, he turns left and run for, uh, means walk for 3 kilometer. Okay. So he reached Q, it is 3 kilometer. So it is asking about distance between from here to here. So if we increase here, then it is also 2 kilometer. If we do that, so it is 1 kilometer, it is 3 kilometer. So it is total 4 kilometer and 2 kilometer. So hypotenuse is means P or Q. So H square equal to, you know, L square plus, sorry, H square means H equal to under root L square plus B square. So that is, uh, 4 square plus 2 square. It is 20. So 20, you can write 2 into root 5. So B is the correct answer.
Question number uh, 17. Which among the following infrastructure projects won the Indian Building Congress Best Infrastructure Project? So out of these given, uh, recently, uh, Atal Tunnel, Atal Tunnel won the uh, best award in the sense ki Indian Building Congress uh, Best Infrastructure Project. Because now uh, ki this uh, is one of the engineering marvelous, and uh, this uh, reduced the time uh, in the area of uh, Himachal Pradesh and also to, uh, route to Ladakh and other uh, area. Okay, so Atal Tunnel is A is the correct answer. Next, it is uh, said ki a solid metal ball. So, okay, a solid metal ball of diameter 10 centimeter is melted and cast into a smaller balls of diameter 1 centimeter. How many such a small balls are uh, can be made? So it is about, four, for example, 4 by 3, okay, 4 by 3 pi r cube, okay, is the density. Uh, sorry, yes, is the, uh, is the volume. Okay, so volume, if even if R you can keep, uh, it is about 10. So 10 by 2 you can do here, and it is here 1 by 2. Okay, so just for time being, uh, yes, keep the things ki if 2 is uh, from uh, means uh, in denominator here, then it is also here. So what will be happen? 4 by 3 pi is common in both. So it will be 10 into 10 into 10 divided by 1 into 1 into 1. Since 2 into 2 into 2 here also, 2 into 2 into 2 here also. So it will uh, uh, cancel. So it will be 10 into 10 into 10. So it, it will be 1000. So C is the correct answer. Now it is said in an examination, every candidate took Hindi or history or both. Either some student take Hindi, some student take history, or some student took both the language, both the subjects. 66% took Hindi and 59% took history. The total number of candidate was 3000. How many candidates took both? Just make Venn diagram. Now, what do you see? Ki if 66% you are adding 66% plus 59%, it is 125. But anything will happen only 100% na? That's mean 25% people are those. We are not knowing who 25% are, but at least 25%, it means, sorry, 25% are there who are taking both the subjects. So 25 here means after that, if you do here Hindi, uh, okay, it is, if it is Hindi, then it will be 41%. If it is, uh, then it will be 34%. Okay, now that will be the things. So if 100% is 3000.
Okay, 100% is 3000. Then 25% is 3000 or by 4 in fact, so 750. So B, it will be 750. Okay, so 750 is the correct answer. Now it is uh, saying Lake Great Bitter. Lake Great Bitter is a part of, so it is Suez Canal since it is located uh, in uh, Egypt. Okay, so it is in Egypt, saltwater lake, average depth is 9 meter, 19 meter and all. Okay, so C is the correct answer. Now uh, it is saying as per latest guidelines of RBI, Reserve Bank of India, what is the minimum net worth required for scheduled commercial bank to issue credit card? Actually, now see, debit card has little lesser risk. Na? In, in, in fact, uh, in one way, debit card has no risk, but credit card has risk. So for commercial bank, so initially when it was established, so paid up capital was 5 uh, lakh rupees, but 5 lakh is a nominal sum. Even at the time when it was kept 5 lakh, then 5 lakh was a great amount, huge amount. At this time, there are uh, millions of people who are having 5 lakh in their account itself. Uh, okay, but so it is now increased to 100 crore. Okay, so to issue credit card. So B is the correct answer. Question number uh, 22. Consider the following statements with regard to section 124A of IPC means sedition. Okay, it defines sedition as an offense committed when any person by words either spoken or written or by signs or by visible representation or otherwise brings or attempts to bring into hatred or contempt or excites or attempts to excite disaffection towards the government established by law in India. Yes, it is correct. Next, a person charged under this law is barred from a government job. Yes, it is correct. Sedition is a non-bailable offense also. So all three are correct. So D is the right answer. Next, India's rank in World Press Freedom Index 2022. So it is 150th, means we, we are having very bad rank. So A is the correct answer. Next, 24. Consider the following statements with regard to the corporatization of the Ordnance Factory Board. Okay, the assets of the Ordnance Factory Board, including its 41 ordnance factories, were transferred to the seven new firms. Yes, now seven new firms has been created. Uh, initially, it were 41 uh, companies. Union government owns 51%. No, in fact, it is 100% stakes. Ordnance Factory Board's headquarters is in Kolkata. Okay, so Ordinance, uh, Ordnance Factory Board headquarters is in Kolkata. So it is also correct. So it is C is the right answer.
Next, uh, last question. Vesak, uh, okay, is a day associated with which of the following religion? So it is related to Buddhism. So here the person who is following Buddhism is going to some of the shrine of the Buddhist and uh, other places, and they uh, they uh, they uh, do worship and other things, uh, religious uh, uh, rituals and other things. Okay, so it is C. Now in paper 2, uh, write essay on the given topic in approx uh, 300 words. Okay, so first is say social, uh, sorry, secular fabric must be a strong in India to make the democracy inclusive. So uh, in India, you have seen ki uh, election commission and other have time and again issued guidelines ki uh, you should not ask vote in the name of religion and all. So democracy is not about ki you are including someone and excluding some uh, someone. It is about the collective effort. Obviously, everyone is free to use its vote, but that voting or the democracy should not be based on the uh, religious ground, communal ground. Yes, you people are not voting us, we will not uh, give you this facility and all. That should not happen because India is a, a secular democratic country, and here everyone has a right, everyone has right to vote of his or her own choice and on based on some issue. For example, someone is finding that this issue is important for me, so I will vote on this ground. This issue is important for, but it should not be based on the religious ground. Ki yes, I follow this religion, so the party which is following my agenda, religious agenda and all, that uh, makes democracy weaker. So for making a strong democracy, we should have secular fabric. Uh, uh, so secular fabric in India uh, must be strong in India. Okay, so this is the first essay. Then second essay is uniformity in admission process in central university is a good step. आप देखोगे CUET जो है, तो CUET ये स्टार्ट किया गया है फर्स्ट टाइम ये इस बार, तो ये एक अच्छा स्टेप है। कहीं देखोगे कि uh, अभी आज के डेट में सेंट्रल यूनिवर्सिटी हर स्टेट में बनाने का कोशिश किया जा रहा है, तो एटलीस्ट सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो है उसमें यूनिफॉर्म प्रोसेस हो। अब फॉर एग्जांपल पहले देखो डीयू में, तो डीयू में जो आपका प्रोसेस होता था तो 99%, 98%, 97%, तो बहुत सारे स्टेट के बच्चे जो थे, खास करके बिहार वगैरह में जहाँ बोर्ड में, अब तो थोड़ा वहाँ भी बहुत अच्छा मार्क्स मिलता है। हम लोग के टाइम में बिलीव मी ट्वेल्थ में जिस साल मैंने दिया था 79 पॉइंट समथिंग परसेंट में बिहार का टॉपर था, और सीबीएसई में 79% जो लाता है वो उसके गार्जियन बहुत डांटते हैं कि गधा तुम्हारा इतना कम कैसे मार्क्स आया। तो 79% में सोचिए हमारे टाइम में, हमारे ईयर में 2005 में फर्स्ट रैंकर बिहार आ, में था प्लस टू में। तो दैट इज द सिचुएशन। लेकिन आज के डेट में चलो मार्क्स वहाँ भी मिल रहे हैं, अच्छा खासा मिल रहे हैं, बट कहीं ना कहीं जो सीबीएसई बोर्ड है उसमें से पैटर्न जो है तो वो तो एटलीस्ट ये एक लेवल प्लेइंग फील्ड है, तो एक इसमें से अच्छा है, ये एक इनिशिएटिव, गुड इनिशिएटिव है।
तो इस पर आपको लिखना है। नेक्स्ट आपका सेंटेंस जो है इसको चेंज करना है एज डायरेक्टेड। तो ये आपका आइदर देखो ये इस सेंटेंस को निगेटिव, निगेटिव, फिर आपको निगेटिव में बनाना है, फिर तीन ये है असर्टिव में बनाना है, असर्टिव, इंट्रोगेटिव, असर्टिव, असर्टिव, ठीक है ना। तो ये आपका ये एट क्वेश्चन है, इसको आप बनाएं, इसको सोल्व करें। नेक्स्ट वाला जो होगा उसमें हम आपको प्रोवाइड कराएंगे इसके सैंपल, ये इन द सेंस की इसके सॉल्यूशन इसको बताएंगे। रेगुलर रूप से आप वर्क करते रहिए, आपके पास टाइम धीरे धीरे करके कम होते जा रहा है और उस बात का ध्यान रखें। हाँ, अब ये नहीं है कि आप टाइम को पकड़ के बैठ जाओगे, नहीं, टाइम तो अपने साथ बीतता रहेगा। वो जो कहते हैं ना कि वक्त बीत रहा, that's fine, that's good, you can not do anything, but जो है वक्त का हमें कीमत वसूल करके उसे जाने देना चाहिए। कुछ भी क्वेश्चंस, क्यूरी, डाउट्स रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में डालें। पर्सनल कोई भी मैसेज क्वेश्चन होता है कुछ ऐसा जिसके आप पर्सनल आंसर चाहते हो तो आप मैसेज कर सकते हो इस व्हाट्सएप नंबर eight five two seven one four six four nine eight या इस Telegram number seven four zero four nine zero nine six six nine पे। Thank you, okay, thanks for watching this.